नमस्कार स्टूडेंट्स, आपका अपने चैनल पे स्वागत और अभिनंदन है। आज हम भारत के पड़ोसी देश इंडियन नाइबर कंट्रीज पड़ोसी देशों को समझेंगे। जो बच्चे अभी बिगनर्स हैं, जो भारत की Geography को समझने का प्रयास कर रहे हैं, उन बच्चों के लिए ये बहुत उपयोगी साबित होने वाला है। यहाँ से आपको काफ़ी सीखने को मिलेगा और एक आसान trick के माध्यम से ये कंटेंट आपके लिए तैयार किया गया है। तो भारत के पड़ोसी देशों के लिए अपनी आसान trick क्या होगी, कौन-कौन से राज्य हैं जो भारत के पड़ोसी देशों से उनकी सीमा लगती है, सबसे लंबी सीमा किस देश, किस राज्य की लगती है, किस देश की भारत के साथ सबसे लंबी सीमा लगती है, कौन से वो देश हैं जिनकी सीमा भारत के राज्यों से लगती है। सबसे पहले हम भारत के मैप में चलते हैं और मैप के माध्यम से समझेंगे और एक आसान trick के माध्यम से समझेंगे। तो ये जो कंटेंट है भारत के पड़ोसी देशों का, भारत की जो स्थिति है ए, एशिया महाद्वीप में, वो दक्षिणी एशिया का सबसे बड़ा देश है। तो इसको सबसे पहले हम मैप के माध्यम से देखेंगे। भारत के पड़ोसी देश जिनकी स्थलीय सीमा यानी भूमि से लगी हुई सीमा है, वो देश कितने हैं? तो सात देश हैं भारत के, जो भारत की भूमि से लगे हुए देश हैं। और इस मैप के माध्यम से आप उन देशों को देख पाएंगे। ये भारत का पड़ोसी देश जो कि भारत के पश्चिम में स्थित है। तो दिशा का ज्ञान तो मुझे ध्यान आपको होगा, ऊपर उत्तर है तो नीचे दक्षिण है, इधर पूर्व है तो ये पश्चिम है। तो ये पश्चिम में स्थित पाकिस्तान है, भारत का पड़ोसी देश। ये बिल्कुल थोड़ी सी सीमा जो कि पाक अधिकृत क्षेत्र है और भारत का क्षेत्र है वो, उससे लगने वाला एक देश है अफगानिस्तान। दूस-, तीसरा जो पड़ोसी देश है भारत का वो है नेपाल। चौथा जो पड़ोसी देश है वो है भूटान, और पांचवा है म्यांमार, और छठा है बांग्लादेश, और ये सातवां जो देश है यह है चीन। तो इन सात देशों की भूमि भारत की भूमि से लगती है। तो स्थलीय सीमा कहने का मतलब स्थलीय सीमा से लगे हुए सात पड़ोसी देश हैं, वो उनकी हम बात करेंगे। भारत से दो पड़ोसी देश जो लगते हैं, श्रीलंका और मालदीव, लेकिन इनकी जो सीमा है वो स्थलीय नहीं है, जल सीमा से जुड़े हुए देश हैं। ये आप बिल्कुल क्लियर रखें। ये बंगाल की खाड़ी है, अरब सागर है। भारत के मैप को मैंने बड़े ही सरल तरीके से, बड़े ही सरल और सहज भाव से सिखाने का प्रयास किया है। मुझे उम्मीद है कि उसको, उस वीडियो को अगर आपने दो बार देख लिया तो कभी भी आपको दोबारा भारत के मैप को ज़्यादा अगर ना भी आप देख पाएँ तो भी उसको बहुत कुछ कर पाएंगे कि कौन सा राज्य है, कहाँ पे स्थित है। आज हम भारत के पड़ोसी देशों को कर रहे हैं, तो पड़ोसी देशों में हमने देख लिया पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चीन, नेपाल, भूटान, म्यांमार और बांग्लादेश। अब इनको राज्यों की सीमा जो लगती है वहाँ से इनको देखने का प्रयास करेंगे। ये बिल्कुल ऑथेंटिक कंटेंट है और ये कोई मन मर्जी से बनाया हुआ कंटेंट नहीं है, NCERT का कंटेंट है। NCERT को समझने का और NCERT को का जो बेस है वो हम मजबूत करने का प्रयास कर रहे हैं। फिर आप कोई भी कंपटीशन दो, आप बिगनर्स हैं, आप अभी शुरू ही कर रहे हैं तो भी आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, आप सीख चुके हैं तो भी आपको बहुत कुछ सीखने को यहाँ मिलेगा। तो मेरा प्रयास ये रहेगा कि मैं आपको NCERT कैसे पढ़ें और क्यों पढ़ें, ये कहाँ उपयोगी होगी। जब हम यूपीएससी, आरएस जैसे एग्ज़ाम देते हैं, बड़ी प्रशासनिक और कार्मिक जॉब है, इन जॉब के लिए जब हम NCERT पढ़ने का हमें सजेशन मिलता है, हमें सुझाव मिलता है, वो उनको पढ़ना ही पड़ता है हमारा देश मजबूत करने के लिए। तो भारत का कोई भी ऐसा कंपटीशन नहीं है जहां हम NCERT को बिना पढ़े और अपना कंपटीशन क्लियर कर लें, क्योंकि आज के बच्चों की पीड़ा यही है, वो यही कहते हैं कि सिलेक्शन होता नहीं है। तो पढ़ने का जो तरीका है वो हमारा सही नहीं है, उसको थोड़ा सही कर लें। भारत के उत्तर में लद्दाख और ये जम्मू कश्मीर, ये 2019 में केंद्र शासित प्रदेश बना दिया है इनको। पहले जम्मू कश्मीर एक राज्य हुआ करता था, अब ये 2019 में केंद्र शासित प्रदेश बन गए हैं। तो यहाँ हमने देखा था अफगानिस्तान की सीमा लगती थी, तो किसकी लगेगी? केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख की सीमा अफगानिस्तान से लगती है और पाक अधिकृत ये क्षेत्र है। 1948 में एक घटनाक्रम हुआ जिसमें पाकिस्तान ने ये जो क्षेत्र है इस पे नियंत्रण कर लिया था और ये पाक अधिकृत पीओके कहलाता है। ये पाकिस्तान से लगने वाले राज्य हैं जैसे जम्मू कश्मीर जो कि एक केंद्र शासित प्रदेश है, पंजाब, राजस्थान और गुजरात। अब हम इधर चलेंगे तो चीन से लगने वाले राज्य देख लेते हैं। पहले भारत के केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख लगता है चीन से। राज्यों में हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और फिर अपना अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम। अब सिक्किम में आप देखना कितने राज दूसरे देशों से, पड़ोसी देशों से लगता है। तो पड़ोसी देश जिसमें चीन से लगने वाले राज्य हमने देखे, पड़ोसी देश जो पाकिस्तान से लगने वाले भारत के राज्य हमने देखे, अफगानिस्तान से लगने वाले राज्य जो एक केंद्र शासित प्रदेश है उसको हमने देख लिया। फिर हम इनको ये भी देखेंगे कि कौन से देश से हमारी राज्यों की सीमा या भारत की सीमा सबसे अधिक लंबी लगती है, सब सबसे कम किसके साथ लगती है, उसको भी एक trick के माध्यम से याद करेंगे, फिर आप कभी नहीं भूलेंगे। बांग्लादेश से, अब बांग्लादेश से देख देखते हैं अपन, ये ग्रीन कलर में है, ये पश्चिमी बंगाल है, ये अपना असम है और ये मेघालय, ये त्रिपुरा और ये येलो कलर है वो मिजोरम है, क्योंकि यहाँ तक बांग्लादेश फैला हुआ है। अब बांग्लादेश से लगने वाले राज्यों को हमने देख लिया। अब यहाँ ये भी ध्यान देने वाली बात है कि ये जो त्रिपुरा है इसको बांग्लादेश ने तीन ओर से घेर रखा है, तो ये भी आप ध्यान रखें कि किस राज्य की सीमा दूसरे देश से तीन तरफ से घिरी हुई है। दूसरा जो पड़ोसी देश है म्यांमार, और ये म्यांमार है। म्यांमार से लगने वाली भारत के राज्यों राज्य हैं वो है नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और ये अरुणाचल प्रदेश। अब हम देखेंगे नेपाल से लगने वाले राज्य, जिसमें उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, ये उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार और सिक्किम और पश्चिमी बंगाल। भूटान से पश्चिमी बंगाल, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और असम। ये भूटान है, ये नेपाल है। तो मैप के माध्यम से आपने देखने का प्रयास किया। हम अब ट्रिक के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे और बड़ी ही आसानी से इसको समझ लेंगे। अब एक आसान ट्रिक के माध्यम से हम समझेंगे कि भारत से लगने वाले पड़ोसी देश हैं वो कितने हैं, सात, जो कि भूमि से लगे हुए स्थलीय सीमा सात देशों की लगती है भारत से, और ये नाइबर कंट्रीज कहलाती हैं अंग्रेजी में बोले तो अपन। बीबीसी में नाम पाना है, बीबीसी एक चैनल है, बीबीसी में नाम पाना है तो बी से बांग्लादेश, बी से भूटान, बी एच से भय बनता है, सी से चाइना, एम से म्यांमार, एन से नेपाल, पी से पाकिस्तान और ए से अफगानिस्तान। अब इसमें ये जो अपनी ट्रिक है, इसमें सबसे बड़े बड़ा जो पड़ोसी देश है जिसकी सीमा सबसे ज़्यादा लगती है वह है बांग्लादेश, सबसे कम लगती है वह है अफगानिस्तान, जो सबसे पहले है और सबसे बाद में। तो सबसे ज़्यादा सीमा लगने वाला जो पड़ोसी देश है वो है बांग्लादेश। उसकी भी बात करेंगे तो बीबीसी में नाम पाना है। बांग्लादेश की सीमा से लगने वाले राज्य, सबसे लंबी सीमा लगती है बांग्लादेश की, और सीमा कितनी लगती है, चार हज़ार छियानवे किलोमीटर है वो सीमा लगती है। तो पश्चिमी बंगाल हमने ऊपर देखा था, असम, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा। नेपाल से सीमा लगने वाले राज्य हैं बिहार, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, पश्चिमी बंगाल और सिक्किम।
भूटान सीमा से लगने वाले भारत के राज्य हैं असम, अरुणाचल प्रदेश, पश्चिमी बंगाल और सिक्किम। कितने राज्य हैं? चार राज्य हैं। चीन से चीन से लगने वाली जो भारत की सीमा है वो है तीन हजार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर, यानी बांग्लादेश के बाद जो सीमावर्ती जो अपने भारत का पड़ोसी देश है वो चीन है, जिसकी सीमा सबसे ज़्यादा भारत से लगती है। और राज्य कितने हैं? हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और एक केंद्र शासित प्रदेश है लद्दाख। पाकिस्तान की सीमा से लगने वाले भारत के राज्य हैं पंजाब, राजस्थान, गुजरात, लद्दाख और जम्मू कश्मीर। ये दोनों केंद्र शासित प्रदेश हैं जो कि हमने ऊपर बात की थी। तो पंजाब, राजस्थान और गुजरात। म्यांमार से लगने वाली सीमा भारत का पड़ोसी देश और इससे अरुणाचल प्रदेश भारत का राज्य है, उसकी सीमा लगती है नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम। अफगानिस्तान से एक केंद्र शासित प्रदेश है लद्दाख, उसकी सीमा लगती है। ये तो सात पड़ोसी राज्य जो स्थलीय सीमा से भारत के जुड़े हुए हैं उनकी बात हमने की। तो सबसे ज़्यादा किसकी सीमा जुड़ी हुई है, सबसे कम किसकी सीमा लगती है, ये अपने सिक्स क्लास से लेकर नाइन्थ क्लास तक ये सीमावर्ती राज्य और इनके बारे में जो कंटेंट है उसको हम NCERT बुक में बड़े ही आसानी से समझने का प्रयास करेंगे। ये कंटेंट मेरे द्वारा तैयार किया गया और इस trick को, ताकि इस trick के माध्यम से हम याद कर सकें, क्योंकि जब हम चैप्टर पढ़ते हैं तो वो बहुत लंबा हो जाता है और ये आसान से आप इसको पढ़ने के बाद भारत के बारे में जियोग्राफिक रूप से आप पढ़ेंगे तो बड़ा आसान हो जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट और महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। तब तक thanks, all the best. आप किसी भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो, राजस्थान जीके के ऑथेंटिक कंटेंट डाला हुआ है और ये जो मैं प्रयास कर रही हूँ ये NCERT, NCERT को समझें, NCERT को सीखें। NCERT बड़ी सरल है, लेकिन इसको समझेंगे नहीं तो हम कोई कंपटीशन भी फाइट नहीं कर पाएंगे और बड़ी मुश्किल होगा जीके को तैयार करने में। तो आप बढ़ते हैं इस प्रयास में कि NCERT को सीखें, NCERT को समझें। Thanks, all the best.